नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्णाकांत आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। दोस्तों, अब आपके पास मात्र छः दिनों का समय बचा हुआ है। छः दिन में अब आपको ओनली सिर्फ अपने सारा टाइम रिवीजन पे देना है, सभी टाइम रिवीजन पे देना है। तो अभी आप ऑब्जेक्टिव पे ज़्यादा ध्यान दीजिए, ऑब्जेक्टिव का सीरीज लगाइए। हम अपने चैनल पे ऑब्जेक्टिव का आज मिलाकर आज सात सीरीज कल तक हो जाएगा, सात सीरीज physics का डाल दिए हैं, वहाँ से आपका एक क्वेश्चन भी बाहर नहीं जाएगा। ऐसा नहीं है दोस्तों दो दो घंटे का सीरीज है, पंद्रह दस से पंद्रह मिनट का एक सीरीज है मात्र। यदि पाँच पाँचों सीरीज आप कर लेते हैं तो उससे आप हंड्रेड परसेंट एग्जाम में ले आओगे, हंड्रेड परसेंट आप पैंतीस में पैंतीस लेकर आओगे। इसके साथ ही physics और chemistry का, physics और chemistry का long question answer, long question answer और शॉर्ट क्वेश्चन आंसर दोनों हमारे चैनल पर डाल दिया है जो आपके एग्जाम में आ रहा है। उससे पहले एक बात और बता देना चाहता हूं दोस्तों, आपके एग्जाम, आपके एग्जाम से एक घंटे पहले मैं आपके लिए क्वेश्चन सेट लेकर आऊँ, उसी के क्वेश्चन सेट से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आएंगे और एग्जाम के बाद आंसर की सबसे पहले अपने चैनल पे आएगी। तो इसलिए हमारे चैनल को क्या करना है, अभी सब्सक्राइब कर देना है जल्दी से और बेल बटन को ऑन कर देना है। चलिए टाइम को ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, यदि नज़र ना पड़े क्वेश्चन देखिए क्योंकि यही सब क्वेश्चन आ रहा है। यदि माध्यम ए का माध्य बी के सापेक्ष अपवर्तनांक ए म्यू बी से दर्शाया जाए तो अपवर्तनांक के लिए निम्नलिखित में कौन सा संबंध सही है। समझना नहीं है, अब समझने का जो था आप आपका टाइम चला गया, अब याद करना है। ए म्यू बी बराबर म्यू ए बटा mu B. If A mu B is refractive index of medium A with respect to medium B, then which of the following relations is correct for the refractive index? Answer number A. Next question number two. Question number two हम लोग का है, अपवर्तनांक म्यू एम वाले माध्यम में अपवर्तनांक म्यू एल का एक लेंस रखा हुआ है। लेंस पर समानांतर किरण पुंज आपतित होने पर निर्गत किरण पुंज की समानांतर रहती है, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। म्यू एम और म्यू एल में सही संबंध क्या है? दूसरा का आंसर सी, म्यू एम बराबर म्यू एल। इसका अंग्रेजी माध्यम में क्वेश्चन नहीं है। क्वेश्चन नंबर तीन आ जाइए अब। क्वेश्चन नंबर तीन हमारा है, एक माध्यम का अपवर्तनांक रूट टू है, इसका संगत क्रांतिक कोण क्या होगा? तीन का आंसर हो जाएगा B, forty five degree. The refractive index of a medium is root two, its corresponding critical angle is forty five degree. Next question number चार, क्वेश्चन नंबर चार, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के अभिदर्शक द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब होता है। चार का आंसर सी हो जाएगा, आभासी और बड़ा। The image formed by objective of compound microscope is virtual and enlarged. Next Next है क्वेश्चन नंबर, ऑप्शन वहां से देख लीजिएगा हिंदी वाले। निम्नलिखित में कौन संबंध सही है? Which of the following relation is correct, कौन सा इसमें रिलेशन जो है सही है? तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, फाइव का आंसर जो आपका हो जाएगा वो हो जाएगा सी, फेज डिफरेंस बराबर two pi by lambda into one by पथांतर पाथ डिफरेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, गोलाकार तरंगाग्र को उत्पन्न करने के लिए स्रोत की आकृति होती है। छठा का आंसर ए, बिंदु स्रोत। The shape of source to produce spherical wave front is point source. ये ऐसा ही नंबर दिया हुआ है किसी का, जहाँ से ये क्वेश्चन आया है। प्रकाश के रंग की जानकारी निम्नलिखित में कौन देता है? सातवां डी तरंग दैर्ध्य। प्रकाश के रंग की जानकारी कौन देता है? डी तरंग दैर्घ्य। Which of the following give the information about the colour of light wavelength. Next है क्वेश्चन नंबर आठ हम लोग का, उत्तल लेंस के द्वारा निम्नलिखित में कौन से दृष्टि दोष को हटाया जाता है? दूरदृष्टि दोष, कॉन्वेक्स लेंस से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, नाइन नंबर क्वेश्चन है, हवा के कांच के लेंस की फोकस दूरी एफ ए और पानी में कांच की कांच की फोकस दूरी एफ डब्ल्यू के बीच निम्नलिखित में कौन सा संबंध सही है? प्रयोग करें, क्या है? म्यू ग्लास का जो है म्यू थ्री बाई टू है और म्यू वाटर का है फोर बाई थ्री, तो नौवा का आंसर सी हो जाएगा। F frequency of water equal to four F A air. Which of the following relation between the focal length of glass lens in air F A and focal length of glass lens in water F W is correct. Next question number दस, दसवां नंबर क्वेश्चन है, तरंग दैर्ध्य के बढ़ने के साथ माध्यम का अपवर्तनांक क्या होता है? घटता है। तरंग दैर्ध्य के बढ़ने के साथ माध्यम का अपवर्तनांक घटता है। दसवां नंबर क्या है? With increase in wavelength refractive index of a medium. दसवां का आंसर बी हो जाएगा डिक्रीजेज। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन है, विद्युत प्रवणता का एस आई मात्रक होता है। ग्यारह का answer D farad per metre. Farad S I unit of gradient of potential is. Next question number बारह, क्वेश्चन नंबर हम लोग का बारह है, एक बंद गोलीय सतह के अंदर आवेश बड़का क्यू माइनस छोटका क्यू के लिए एस आई मा-, मात्रक में विद्युत फ्लक्स निम्नलिखित में कौन सही है? तो बारह का आंसर बी हो जाएगा, बड़का क्यू माइनस छोटका क्यू एप्सिलॉन नोट। क्या हो जाएगा मेरे दोस्त? बड़का क्यू माइनस छोटका Q. Which of the following is correct for electric flux in SI unit over a close spherical surface having charge बड़का क्यू माइनस छोटका Q inside it, option number B.
अब थोड़ा सा आपको देखने में प्रॉब्लम हो पर आप थोड़ा सा कष्ट कीजिएगा तो आपको सारा मार्क्स अच्छे से मिल जाएगा। तेरह, विद्युत क्षेत्र तीव्रता ई में रखे गए विद्युत आघूर्ण पी वाले विद्युत द्विध्रुव पर लगने वाले आघूर्ण टाउ के लिए निम्नलिखित में कौन संबंध सही है? तेरह का आंसर टाउ बराबर P cross. Which of the following relation is correct for torque T acting on electric dipole moment P placed in electric field intensity P cross E. और चौदह नंबर क्वेश्चन हम नेक्स्ट है, एक संधारित्र में संचित विद्युतीय स्थिति का ऊर्जा व्यंग्य क्या है? Half C V square. Expression for electric potential energy stored in a capacitor half C V square. Next question number हम लोग का है पंद्रह, निर्वात के लिए पैराविद्युत स्थिरांक क्या होता है? पंद्रह का आंसर सी हो जाएगा, the value of electric constant for vacuum is one. Next question number, question number हम लोग का सोलह है, प्रतिरोध प्रतिरोधकता का एस आई मात्रक क्या होता है? ओम मीटर, ओम मीटर प्रति S I of resistivity of ohm metre. Next, Ohm के नियम के सदिश निरूपण क्या है? सत्रह का आंसर ए हो जाएगा J. Vector representation of Ohm law is answer A. Next है क्वेश्चन नंबर अठारह, कार्बन प्रतिरोध के पीले रंग कोड का मान होता है। अठारह का आंसर बी हो जाएगा चार। Yellow colour code of carbon resistance of value equal to four. Next है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, उन्नीस नंबर हम लोग का क्वेश्चन है, धारावाही चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन की गति होती है। उन्नीस का आंसर बी हो जाएगा त्वरित, त्वरित। उन्नीस का answer B. The motion of electron inside a current carrying conductor is accelerated. Next, प्रतिबाधा निरूपित करता है। बीस नंबर क्वेश्चन, प्रतिबाधा निरूपित करता है विद्युत वाहक बल। Impedance represent electromotive force. Next है क्वेश्चन नंबर इक्कीस, इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, श्रेणी क्रमित एल आर परिपथ का शक्ति गुणांक होता है। इक्कीस का बी, आर बराबर under root R square omega square L square. Next है power fact power factor of series L R circuit is R बटा under root R square plus omega square L square. Next दिए गए चित्र आई का मान निम्नलिखित कौन है? तो बाईस का आंसर सी हो जाएगा, आई बराबर टू ए। क्वेश्चन नंबर हम लोग का तेईस है, तेईस नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, एक सीधे अनंत लंबाई के धारावाहिक चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र में निम्नलिखित में कौन सा संबंध सही है? आंसर हो जाएगा ए, तेईस का आंसर हो जाएगा। Which of the following relation is correct for magnetic field due to a straight current carrying conductor for infinite length.
नेक्स्ट हमारा है क्वेश्चन नंबर चौबीस, चौबीस आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध क्या होता है? चौबीस का आंसर बी अनंत, resistance of an ideal voltmeter is infinite. Next question number, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, ताप्त तार ए मीटर के द्वारा प्रत्यावर्ती धारा का कौन सा मान मापा जाता है? Which of the following values of alternating current in measured by hot wire ammeter. तप्त तार, गरम तार ए मीटर के द्वारा प्रत्यावर्ती धारा का कौन सा मान मापा जाता है? पच्चीस, पच्चीस का आंसर बी मूल औसत वर्गमान, मूल औसत वर्गमान, root mean square value. Next question number छब्बीस, छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में चुंबक के विक्षेपण में किया गया कार्य निम्नलिखित में कौन सही है? तो छब्बीस का आंसर हो जाएगा ए, डब्लू बराबर M B one minus cos theta. Which of the following is correct for work done in the deflection of a magnetic in uniform magnetic field, M B one minus cos theta. Next, next question है, चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक क्या होता है? तो सत्ताईस का आंसर सी हो जाएगा, टेस्ला, सी टेस्ला। चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक टेस्ला होता है। सत्ताईस, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन देख लीजिए। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, पृथ्वी के चुंबकीय ध्रुव पर नमन कोण होता है? तो अट्ठाईस का answer B ninety degree, angle of dip at earth magnetic pole is ninety degree. Next question है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन है, एक छोटे चुंबक के मध्य बिंदु से समान दूरी पर अक्षीय और निरक्षीय स्थिति में चुंबकीय क्षेत्रों का अनुपात होता है। ट्वेंटी नाइन का आंसर बी दो अनुपात एक। कमेंट में बताइएगा क्या मैं सही बताया। The ratio of magnetic field on the end on the broad side और position of a very short magnet at equidistance from the middle point of the magnet is two point one. Next, निम्नलिखित में किसका अस्तित्व नहीं होता है? थर्टी नंबर, निम्नलिखित में एकल चुंबकीय ध्रुव। Which of the following doesn't exist single magnetic pole. Next photon, यहाँ पे आ जाइए, फोटोन की ऊर्जा होती है इकतीस, फोटोन की ऊर्जा होती है इकतीस का आंसर डी एच न्यू, इकतीस का आंसर डी एच न्यू या एच वी क्या होता है, एच वी। निम्नलिखित में किस पर आवेश नहीं होता है? बत्तीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में किस पर आवेश नहीं होता है? फोटोन कन, which of the following no charge photon particle. Next, निम्नलिखित में कौन तरंग संख्या के बराबर होता है? तैंतीस, answer one by lambda. Which of the following is equal to wave lambda one by lambda. एक परमाणु, एक परमाणु यू अड़तीस ऊपर में दो सौ पैंतीस में न्यूट्रॉनों की कुल संख्या कितनी होती है? चौंतीस का आंसर ए वन नाइन्टी सेवन, चौंतीस का answer A, the total number of neutrons in an atom U इतना इज वन नाइन्टी सेवन। ये हमारा आज का ये लास्ट नंबर क्वेश्चन है, इसके बाद नेक्स्ट वीडियो हम कवर करेंगे।
मूल लॉजिक गेट होते हैं। पैंतीस का आंसर डी एंड और not, and और नॉट. तो आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छी, नेक्स्ट वीडियो में इसका नेक्स्ट पार्ट आएगा। आज के लिए इतना ही। अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दें क्योंकि एग्जाम के पहले मैं आपको क्वेश्चन दूंगा जो आपके एग्जाम में आएगा, तो बेल बटन को दबा दें कि आपके पास टाइम लैप्स ना हो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय बिहार।